Hello friends, this is Gautam Pandey coming up with the next round of News Simplified. तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे democracy index 2021 के बारे में। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जरा देखते हैं कि आखिर ये न्यूज़ में क्यों है। देखिए, रिसेंटली Economist Intelligence Unit ने 2021 के लिए democracy index 2021 शेयर कर दिया है। तो इस वीडियो में हम समझेंगे कि democracy index क्या होता है, साथ ही साथ ये भी जानेंगे कि कैसे डिसाइड होता है कि किसकी रैंकिंग अच्छी है या किसकी रैंकिंग बुरी है। साथ में हम ये भी देखेंगे कि इंडिया की रैंकिंग कैसी है और लास्टली हम समझेंगे कि Economist Intelligence Unit क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जरा हम democracy index के विषय में समझते हैं। देखिए, democracy index 2006 से स्टार्ट किया गया था, जिसे पर ईयर जारी किया जाता है और इसमें अप्रॉक्स 167 नेशन को शामिल किया जाता है। देखिए, अगर ब्रीफली बात करें तो 165 independent स्टेट को और साथ ही साथ 2 टेरिटरीज को भी इसमें इंक्लूड किया जाता है। मीन्स ओवरऑल 167 नेशन के विषय में डेटा जारी की जाती है और ये डेटा जारी किए जाते हैं 60 इंडिकेटर्स पे। मीन्स 60 इंडिकेटर्स को शामिल किया जाता है, जिन्हें ओवरऑल 5 कैटेगरी में डिवाइड किया जाता है। ये 5 कैटेगरीज क्या क्या हैं इसके विषय में समझते हैं। देखिए देखिए पहले नंबर पे बात करें तो electoral process की बात करते हैं। वहाँ पे नेशन में electoral process कैसा होता है उसे डिसाइड किया जाता है, उसे देखा जाता है रैंकिंग डिसाइड करने में। फिर civil liberties कैसी है, मीन्स वहाँ की जो पीपल हैं, जो सिविलियंस हैं, उनकी लिबर्टीज है या नहीं है, वो कितने लिबरल हैं, इसके विषय में देखा जाता है। थर्ड नंबर पे हम बात करें तो functioning of government, means government का फंक्शन कैसा है, गवर्नमेंट कैसे काम करती है। वहाँ पर कहीं कहीं देखिए क्या होता है, कहने को डेमोक्रेसी होती है बट डिक्टेटरशिप देखने को मिलता है। मीन्स गवर्नमेंट ने जो भी ऑर्डर जारी कर दिए उसे पीपल्स को मानना मैंडेटरी हो जाता है। तो इन सारी चीज़ों को भी देखा जाता है functioning of government में। फोर्थ नंबर पे हम बात करें तो political participation कैसा है, जो नेशन के जितने भी पीपल्स हैं उनका political participation कैसा है। देखिए इंडियन कंटेक्स्ट में हम देखिए क्या देखते हैं कि अप्रॉक्स समझिए 60 से 70% लोग ही जाकर वोटिंग में पार्टिसिपेट करते हैं, गवर्नमेंट डिसाइड हो जाती है। तो मीन्स political participation भी एक बहुत बड़ा मैटर होता है कि वहाँ पर democracy index कैसा होगा। और फिफ्थ नंबर पे हम बात करें तो political culture की बात करें, political culture कैसा होता है, political culture को शामिल किया जाता है। political culture को हम इसको समझ सकते हैं ऐसे, तो मान लीजिए कि किसी नेशन में देखिए एक ही पार्टी होती है और उसी पार्टी को आपको वोट देना है, मीन्स आपके सामने ऑप्शन ही नहीं है। इंडियन कंटेक्स्ट में क्या देखते हैं कि हमारे सामने बहुत सारी पार्टी हैं, बीजेपी है, कांग्रेस है, आम आदमी पार्टी, बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं जिनको हम अलग अलग करके जिसे जो पार्टी पसंद होती है उसे उस पर वोट दे देते हैं। तो political culture भी एक बहुत बड़ा मानक है जहाँ से democracy index को डिसाइड किया जाता है। अभी डिसाइड कैसे होगा इसके विषय में समझते हैं। देखिए देखिए जितने भी ये स्कोर हैं जो हमने इंडिकेटर्स की बात की उसके बेसिस पे 0 से लेकर 10 स्कोर दिया जाता है। मीन्स जिसे 10 स्कोर मिलेगा मैक्सिमम स्कोर, वो समझिए टॉप रैंकर पे होगा, मीन्स 1 रैंक होगा। और जिसे 0 स्कोर मिलेगा वो बॉटम लाइन पे होगा। मीन्स 0 से आगे बढ़ता हुआ स्कोर अच्छे डेमोक्रेसी को इंडिकेट करता है। और फर्दर इसे डिसाइड अलग अलग कैटेगरी में डिवाइड कर दिया जाता है। मान लीजिए कि इसे अलग अलग 4 कैटेगरी में फिर से हम डिवाइड कर देते हैं। जैसे कि मान लीजिए किसी को 10 स्कोर मिला है तो वो किस कैटेगरी में होगा, ये जिसे नाइन मिला है या जिसे सिक्स मिला है, तो अलग अलग कैटेगरी होते हैं। इसे फोर कैटेगरी कौन कौन से इसके विषय में समझते हैं। देखिए इसे अलग अलग कैटेगराइज किया जाता है लिस्ट जारी करने के बाद, मीन्स रैंकिंग देने के बाद। पहला होता है फुल डेमोक्रेसी। वैसे नेशन जिन्हें टॉप मोस्ट मतलब माना जाता है, जिन्हें स्कोर बहुत ज़्यादा दिया जाता है, उन्हें फुल डेमोक्रेसी में शामिल किया जाता है। मीन्स यहाँ की जो डेमोक्रेसी है पूरी तरह से फुल है। मीन्स वहाँ पर by the people for the people का जो रियल कॉन्सेप्ट है वो देखने को मिलता है। मीन्स वहाँ पर मीडिया जो होगी वो बायस नहीं होगी, अनबायस होगी। जो जुडिशरी सिस्टम होगा वो पूरी तरह से फ्री फ्री होगा। तो ओवरऑल समझिए कि यहाँ पर रियल डेमोक्रेसी देखने को मिलती है, जो हम इस डेमोक्रेसी की बात करते हैं। और सेकंड नंबर पे आता है फ्लॉड डेमोक्रेसी। फ्लॉड डेमोक्रेसी को इसको समझ सकते हैं, अगर हिंदी में हम बात करें तो त्रुटिपूर्ण डेमोक्रेसी, मतलब जहाँ पर डेमोक्रेसी पूरी तरह से नहीं है, मीन्स वहाँ पे कुछ कमियाँ देखने को मिलती हैं। देखिए अगर इंडियन कंटेक्स्ट की हम बात करें तो इंडिया को भी फ्लॉड डेमोक्रेसी के रैंक में रखा गया है। फ्लॉड डेमोक्रेसी माना गया है इंडिया को, क्यों माना गया है? देखिए फ्लॉड डेमोक्रेसी में ऐसे नेशंस को रखा जाता है जहाँ पर जो मीडिया होती है वो टोटली अनबायस नहीं होती। इंडियन कंटेक्स्ट में आप आसानी से देख सकते हैं कि बहुत सारे न्यूज़पेपर ऐसे होंगे या बहुत सारे न्यूज़ चैनल ऐसे हैं जो पर्टिकुलरली किसी गवर्नमेंट के अगेंस्ट में बात करते हैं या फिर गवर्नमेंट के सपोर्ट में बात करते हैं। मीन्स मीडिया भी पूरी तरह से अनबायस नहीं होती है, कहीं कहीं जुडिशरी सिस्टम पे भी क्वेश्चन मार्क लग जाते हैं। तो इस तरह की जो कंडीशन होती है उसके आधार पर उस सारे नेशन को फ्लॉड डेमोक्रेसी में रखा जाता है। थर्ड नंबर पे आता है हाइब्रिड रिजाइम। तो देखिए हाइब्रिड रिजाइम में वैसे नेशन को रखा जाता है जहाँ पे कहने को डेमोक्रेसी होती है बट पर्टिकुलरली आपके सामने पूरी तरह से फ्रीडम नहीं होता। मीन्स पॉलिटिकल पार्टीज भी बहुत सारा नहीं होती हैं या इलेक्शन वगैरह जो फ्री एंड फेयर नहीं होता है। इलेक्शन होगा लेकिन पूरी तरह से समझिए कि करप्ट इलेक्शन होगा, एक ही पार्टी के लोगों को बहुत सारे वोट मिल जाएंगे या करप्शन होगा वोट में। तो ये हाइब्रिड रिजाइम में उन्हें नेशन को शामिल किया जाता है। और फोर्थ नंबर पे आता है अथॉरिटेरियन रिजाइम पे। अथॉरिटेरियन रिजाइम में वैसे नेशन को रखा जाता है जहाँ पर कहने को डेमोक्रेसी है। अगर हम अफगानिस्तान की बात करें या हम फिर नॉर्थ कोरिया की बात करें तो यहाँ पर कहने को तो डेमोक्रेसी देखने को मिलता है, बट यहाँ पर समझिए कि कहना ही आप जिसे चाहे उसे चुन नहीं सकते हैं। आपका प्रेसिडेंट कौन होगा या प्राइम मिनिस्टर कौन होगा ये आप डिसाइड नहीं करते हैं, पर्टिकुलरली वहाँ का जो भी राजतंत्र है जो वो लोग डिसाइड करते हैं। तो इस तरह के नेशन को अथॉरिटेरियन रिजाइम में रखा जाता है। तो ये तो बात हो गई कि किसे कौन से कैटेगरीज होता है, कैसे कैसे इंडिकेटर्स होते हैं, कैसे स्कोरिंग की जाती है। अब जरा हम बात करते हैं democracy index 2021 के बारे में, जो की फाइंडिंग्स को देखते हैं। चलिए देखिए 2021 के अगर की फाइंडिंग्स की बात करें तो इंडिया को फोर्टी सिक्स रैंक दिया गया है। और ओवरऑल बात करें तो हमने कहा कि इंडिया का जो डेमोक्रेसी है वो फ्लॉड डेमोक्रेसी में शामिल किया गया है, ना कि फुल डेमोक्रेसी में। मीन्स इंडिया में अभी भी बहुत कुछ करना बाकी है। मीन्स इंडिया को फ्लॉड डेमोक्रेसी से आगे बढ़कर फुल डेमोक्रेसी की ओर बढ़ना है। मीन्स यहाँ के मीडिया पर या जुडिशरी सिस्टम पे या जो कि civil liberties वगैरह है उन पर बहुत काम करने की ज़रूरत है। लास्ट ईयर हमने देखा था टू थाउजेंड ट्वेंटी में इंडिया को फिफ्टी थर्ड रैंक दिया गया था।
मीन्स ओवरऑल अगर हम बात करें तो पहले से सुधार देखने को मिल रहा है और सुधार का एक बहुत बड़ा कारण यहाँ का इलेक्शन सिस्टम को बताया गया है। इलेक्शन सिस्टम को फ्री एंड फेयर बताया गया है। मीन्स जितने भी इलेक्शन होते हैं यहाँ पर, यहाँ पर करप्शन नहीं होता है, यहाँ पर किसी तरह का कोई भेदभाव या कोई नहीं होता है, इसलिए इंडिया की रैंकिंग में पहले से सुधार देखने को मिला है। अब बात हम करते हैं जरा टॉप फाइव और टॉप बॉटम जितने भी फाइव नेशन हैं उनके विषय में एक बार समझ लेते हैं, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देखिए हर बार की तरह नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड आपने सुना होगा, ये सारे नेशन हमेशा ही हर चीज़ में टॉप में रहते हैं। तो यहाँ पर भी नॉर्वे 9.75 स्कोर के साथ टॉप रैंकिंग पे है, मीन्स यहाँ पर फुल डेमोक्रेसी देखने को मिलती है। उसके बाद न्यूजीलैंड का नंबर है, थर्ड नंबर पे फिनलैंड है, फोर्थ नंबर पे स्वीडन है, फिफ्थ नंबर पे आइसलैंड देखने को मिल रहा है। तो ये टॉप फाइव नेशन हैं जहाँ पर फुल डेमोक्रेसी देखने को मिलती है और ये टॉप रैंकर्स हैं टॉप फाइव। देखिए यहाँ पर एक ध्यान देने वाली ज़रूरत है, यहाँ पर इंडिया जैसे नेशन जहाँ पर डेमोक्रेसी फुल डेमोक्रेसी कही जाती है, हम यूएसए या चाइना, ये सारे नेशन यहाँ देखने को नहीं मिल रहे हैं क्योंकि यहाँ पर फुल डेमोक्रेसी है ही नहीं, यहाँ पर फ्लड डेमोक्रेसी की कैटेगरी में इन्हें शामिल किया गया है। अब बात करते हैं जरा हम बॉटम नेशन की। बॉटम फाइव नेशन की अगर हम बात करें तो सबसे लास्ट में इस बार अफगानिस्तान को शामिल किया गया है। इससे पहले लास्ट ईयर की हम अगर बात करें तो नॉर्थ कोरिया को रखा गया था। 2021 में जब से तालिबान का शासन स्टार्ट हो गया है अफगानिस्तान में, जब से तालिबान ने वहाँ की गवर्नमेंट को टेक ओवर कर लिया है, तब से वहाँ की रैंकिंग ख़राब मानी जा रही है क्योंकि वहाँ की डेमोक्रेसी पूरी तरह से एक तरह से समझिए कि करप्ट हो चुकी है। अब तालिबान जो चाहेगा वहाँ पर करेगा। आपने अक्सर देखा होगा न्यूज़ में हाल फिलहाल में बहुत सारे लोग अफगानिस्तान छोड़कर भागने को तैयार हो रहे हैं क्योंकि वहाँ पर डेमोक्रेसी वाला कॉन्सेप्ट धीरे धीरे अब खत्म हो चुका है। अब वहाँ पर डेमोक्रेसी नहीं रही, वहाँ पर डिक्टेटरशिप समझिए एक तरह से होगा, जो तालिबानी चाहेंगे वही होगा। इसलिए रैंकिंग में भी ख़राब देखने को मिली है। इस बार अफगानिस्तान सबसे लास्ट पर है और नॉर्थ कोरिया हो, सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक हो, म्यांमार को भी लास्ट में रखा गया। आप समझ सकते हैं क्योंकि म्यांमार में भी हाल फिलहाल में आपने देखा होगा कि वहाँ पे आर्मी रूल स्टार्ट हो चुकी है, आर्मी ने गवर्नमेंट को टेक ओवर कर लिया है, तो वहाँ इस कारण भी म्यांमार को भी लास्ट रैंक पर रखा गया है। अब जरा हम बात करते हैं Economist Intelligence Unit के बारे में। देखिए Economist Intelligence Unit को 1946 में इस्टेब्लिश किया गया था और ये कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, ये एक रिसर्च एंड एनालिसिस डिवीजन है the Economist group of newspaper की। जो इकोनॉमिस्ट न्यूज़पेपर है उसकी सिस्टर कंपनी है। ये अपने बेस पे डाटा जारी करते हैं, रिलीज करते हैं और अपने रिसर्च एनालिसिस के बेस पे ही वर्ल्ड वाइड जितने भी नेशन है उनकी डेमोक्रेसी कैसी है, उनके यहाँ डेमोक्रेसी लेवल कैसा है, वहाँ की civil liberties कैसी है, उनके आधार पर democracy index जारी करते हैं। तो होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। Thanks for watching.
Current Affairs by ForumIAS is an all-in-one program that covers the dynamic aspect of the syllabus from both prelims and mains perspective. Last year, we have helped more than 100 students crack IAS with our current affairs classes.